जब रितिक रोशन और सुजैन खान के तलाक की खबर सामने आई थी तो ये खबर उनके फैंस के लिए काफी चौकाने वाले खबर थी लेकिन अब हम आपको कुछ ऐसा दिखाने वाले हैं जो इस तूटते रिष्टे में एक बार फिर कुछ उम्मीदे जगा रहा है दरसल रितिक रोशन और सुजैन खान इन दिनों दुबई में हैं और ये दोनों अपने बच्चों के साथ छिप्टिया मना रहे हैं रितिक रोशन ने सुजैन खान के साथ लगबग 10 साल के लंबे अर्से की दोस्ती के बाद शादी की हमेशा साथ रहने वाले इस जोडे की तलाकी खबर ने सभी को चौका दिया था लेकिन सुजैन ने हाल ही में रितिक रोशन और अपने दोनों बच्चों रिहान और रिदान के साथ एक फोटो सोशल मीडिया पर शेयर की है इस फोटो को देख कर लगता है कि इन दोनों के बीच अभी भी दोस्ती बाकी है इससे पहले रितिक रोशन ने अपने दोनों बच्चों के साथ क्रिस्मस सेलिबरेशन की फोटो भी सोशल मीडिया पर फोस्ट की थी हाला कि सुजान पहले ही ये कह चुकी है कि वो और रितिक कभी एक नहीं होंगे लेकिन वो दोनों हमेशा एक अच्छे माता-पिता होने का फर्स निभाएंगे फिलहाल सुजान अपने इंटिरियर डिजाइनिंग के बिजनस में बिजी है जबकि रितिक रोशन को अपनी आने बाली फिल्म काबिल की रिलीस का इंतजार है ये फिल्म अगले साल 25 जनवरी को रिलीस हो रही है इस फिल्म में रितिक के साथ यामी गौतम लीड रोल में नज़र आएंगी Bureau Report Team Indian Film History